गुड मॉर्निंग स्टूडेंट बेटा आज हम आपका हिंदी सेकंड में लेसन थर्टीन जिसका नाम है वाक्य, इस लेसन की रीडिंग करेंगे। तो जैसे हम सभी जानते हैं कि जो शब्दों की रचना होती है वह किस प्रकार से होती है। जब हम वर्णों को सही क्रम में लिखकर जब हम वर्णों को सही क्रम में लिखते हैं तो बेटा क्या होता है तो हमारे जो है शब्द बनते हैं, ठीक है। और उसी प्रकार से जब हम शब्दों को सही क्रम में बनाते हैं या लिखते हैं तो क्या होता है, हमारे वाक्य की रचना होती है, ठीक है ना। तो शब्दों का ऐसा व्यवस्थित समूह जो पूर्ण अर्थ व्यक्त करता है उसे हम वाक्य कहते हैं, ठीक है। तो क्या करते हैं, होता है कि जब हमारे जो हमारे द्वारा लिखे गए या हमारे द्वारा बोले गए शब्द जब हमारे सही क्रम में रहते हैं, हम उनको सही क्रम में ही बोलते हैं और लिखते हैं तो क्या होता है कि उनका एक अर्थ निकल कर आता है, तो वो क्या कहलाते हैं, वह हमारे वाक्य कहलाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर बताया गया है कि वाक्य के अंग, तो दिए गए वाक्यों में कोई ना कोई काम हो रहा है, काम को करने वाले और उसके द्वारा किए जा रहे कामों को समझिए। देखिए जैसे यहाँ पर बताया गया है कि मयंक ने पुस्तक पढ़ी, ठीक है, तो मयंक क्या कर रहा है, पुस्तक को पढ़ रहा है, ठीक है। ऐसी कुत्ता सड़क पर चल रहा है, ठीक है, तो कौन चल रहा है सड़क पर, कुत्ता, और कहाँ चल रहा है, सड़क पर। तो ये, आ, ये ऐसी यहाँ आ गया, आ गया आपका शिक्षिका बच्चों को गाना सिखा रही है, तो बच्चों को गाना कौन सिखा रही है, शिक्षिका सिखा रही है, ठीक है। खेती, खेतों में फसल लहरा रही है, तो फसल कहाँ लहरा रही है बेटा, खेतों में, ठीक है। आप देखिए इसको आगे समझिए कि प्रत्येक वाक्य में किसी के बारे में कुछ बताया गया है, जैसे उद्देश्य मयंक के द्वारा किए जा रहे जो काम हैं के बारे में क्या है, पुस्तक पढ़ी। तो देखिए यहाँ पर क्या है बेटा कि हम जिसके बारे में बात कर रहे होते हैं, ठीक है ना, यानी काम को करने वाला, करने वाला कौन होता है हमारा, करने वाला होता है कर्ता। तो जब हम कर्ता के बारे में वाक्य में जब हम कर्ता जो होता है वह उद्देश्य माना जाता है, यानी जिसके बारे में हम जो बात कर रहे हैं, जिसके बारे में सूचना दे रहे हैं, वो कौन हो गया हमारा, वो हो गया उद्देश्य। और उसके बारे में जो सूचना हम दे रहे हैं, ठीक है ना, उसके बारे में जो हम बात बता रहे हैं वह क्या हो गई हमारी, वह विधेय के अंतर्गत आती है। तो इसके जो हैं वह दो अंग होते हैं, पहला होता है उद्देश्य और दूसरा होता है विधेय, ठीक है। तो यहाँ पे चलिए अब सबसे पहले उद्देश्य के बारे में पढ़ते हैं। तो उद्देश्य में मुख्य जो होता है वह कर्ता होता है, यानी काम को करने वाला, और उसके साथ कर्ता का विस्तार हो सकता है, अर्थात कर्ता के साथ जो है वह विशेषण शब्द भी जुड़ सकते हैं, ठीक है ना। विशेषण आप जानते हैं ना, किसी चीज़ की विशेषता बताना, ठीक है। आगे बताया गया विधेय। विधेय क्या होता है, विधेय में कर्म या कर्म का विस्तार, क्रिया आदि होते हैं। अभी जैसे मैंने अभी आपको ऊपर बताया कि जो व्यक्ति काम कर रहा होता है, ठीक है ना, जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं वो तो हो गया कर्ता, और उसके बारे में जो बात हम कर रहे हैं या जो सूचना दे रहे हैं वह विधेय के अंतर्गत।